तलाश तो आप मानो या मत मानो काय की है? आनंद की। जैसे आदमी कुछ भी करेगा, काय के लिए करेगा? आनंद के लिए।
आनंद के लिए
ये क्या है, जैसे अंदर से आवाज़ आती है।
कि ये काम मेरे लिए सही है।
हाँ तुलसीदास जी ने तो ये भी कहा कि आहार निद्रा भय मैथुन, अगर आप ये चार चीज़ कर दो तो पशु के समान हो, आप कुछ ऊपर उठना चाहिए।
तो पिताजी जैसे अपन कोई काम शुरू करते हैं तो शुरू में तो बहुत अच्छा लगता है, जैसे मोस्टली अपने को बहुत सारे काम अच्छे लगते हैं, जिसको बोलते हैं मल्टीपल इंटरेस्ट, कि यार मुझे ये भी अच्छा लग रहा है, या मुझे खेलना भी अच्छा लग रहा है, मुझे ये चीज़ पढ़नी भी अच्छी लग रही है। तो इसी चीज़ में जैसे अपने को अपना फ्यूचर डिसाइड करना है, अपना गोल अपने को डिसाइड करना है, तो अपन वो कैसे डिसाइड करें? क्योंकि अपने को शुरू में तो हर चीज़ अच्छी लगती है, मगर धीरे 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 फिर उसमें इंटरेस्ट कम होते जाता है। तो जैसे मेरे जो उम्र के लोग हैं, जो हमारी उम्र है बीस से लेके बाईस तेईस साल के बीच में, उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी चीज़ को लेके रहती है कि यार हम हमारा लक्ष्य क्या चुनें कि ये कि जो हमको फ्यूचर में बेनिफिट होए उससे।
देखो ये कहा है कि कोई भी दुख का कारण अज्ञानता, जैसे आदमी दुखी है तो अज्ञान के कारण।
हम्म।
जैसे शुरुआत तो जैसे डिसाइड करेगा कौन, सबसे पहले तो उसको पता होना चाहिए कि मैं कौन, जैसे <laughs> कर, करेगा कौन।
हाँ।
तो सारी अज्ञानता के जो मूल कारण है, आदमी अपने आप को नहीं पहचानता है। शुरुआत जैसे गीता कहती तुम आत्मा हो, तो कहते आत्मा तो परमात्मा, असली आनंद जैसे जो आपको इस सृष्टि में जैसे कोई भी जीव जंतु पशु पक्षी एक तलाश है जिसको कहते हैं आनंद की। आप कुछ भी डिसाइड कर लो उससे कुछ नहीं होता। जैसे सिकंदर ने विश्व विजेता बन जाओ, फिर भी दुखी, मतलब तलाश तो आप मानो या मत मानो, काय की है? आनंद की। जैसे आदमी कुछ भी करेगा, काय के लिए करेगा? आनंद के लिए।
आनंद के लिए
जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई के बाद क्या होगा, उन्होंने कहा आखिरी में पैसे मिल जाएंगे, नौकरी लग जाएगी, क्या होगा उससे? आनंद से रहेंगे। तो तलाश आनंद की काय की है, ये आपका मूल स्वभाव है। जैसे मैंने आपको एक दिन बताया था कि आदमी आनंद ही क्यों चाहता है, बता था ना आपको एक दिन।
हाँ, ईश्वर का अंश है तो
हाँ, ईश्वर का अंश है। तो आनंद जैसे उसका मूल स्वभाव है, जब तक उसको आनंद नहीं मिलेगा, भले कुछ भी मिल जाए वो, वो संतुष्ट नहीं होगा।
नहीं तो जैसे आप बोलते हो कि यार जैसे अपने को घर चलाने के लिए दो रोटी तो चाहिए, धन तो चाहिए,
नहीं नहीं, वो तो जैसे आपने जैसे पूछा लक्ष्य, जैसे लक्ष्य तो एक ही है आदमी का, आनंद की तलाश।
हाँ। आनंद की प्राप्ति।
अब वो कुछ भी दूसरा भले ही बना ले। तो उसके लिए स्टेज चलने के लिए आपको ये सब चीज़ें, जैसे पहला कदम, आप एकदम से मंजिल पे तो पहुंच नहीं जाओगे, जैसे आपको कहीं जाना है तो यहाँ से तो उठाना ही पड़ेगा। तो बाकी जो आपको आखिरी में जो चाहिए वो आनंद चाहिए, तलाश आनंद की है।
हाँ वो तो है,
जैसे मैंने बताया था आपको कि जैसे पानी को आप डालो तो वो नीचे की तरफ बहता है। क्यों बहता है?
उसका मूल स्वभाव है समुद्र की तरफ प्रवासित हो।
हाँ, वो क्योंकि उसका जो पिता है वो समुद्र है। आप माचिस की तीली जलाओगे तो ऊपर जाएगी, मतलब उसका पिता सूर्य। आप कोई चीज जैसे छोड़ो तो पृथ्वी तत्व उसमें जाएगी। तो जब तक वो चीज उसमें विलय नहीं हो जाएगी, जब तक वो भटकती रहेगी। जैसे पानी बर्फ बन जाएगा, भाप बन जाएगा, उसको मतलब वो जब तक समुद्र में नहीं जाएगा वो, जब तक उसको आनंद नहीं आएगा, मतलब उसकी जैसे परिभाषा।
हाँ,
तो जब तक मन शुद्ध नहीं होगा तो जब तक वो चीज, ये क्या है, जैसे अंदर से आवाज आती है, क्या आती?
कि ये काम मेरे लिए सही है या नहीं है।
हाँ, ये इतने सारे बीज हैं, हर आदमी का अलग अलग वो रहता है। जैसे अब वो क्या है, जैसे उसको बनाया जाने क्या देते, जैसे थ्री थ्री इडियट देखी आपने, वो आप पे प्रेशर का है का ना क्या है, तो वो जो सेल्फ की जो आवाज़ आती स्वयं की, उससे पता लगता है मेरे हिसाब से तो कि क्या करना चाहिए।
हाँ,
सुनो सबकी और कहते करो मन की।
मतलब आप ऐसा बोलना चाह रहे हो कि यार जिस काम को करने में आपको ऐसी बोरियत महसूस नहीं हुए, जैसे वो थ्री इडियट्स में आपने एग्जांपल दिया,
वो अंदर से जो एक आवाज़ आती क्या है, जैसे आपको कुछ करना है तो दो तीन दिन मंथन करो, जैसे बैठ के आंख बंद करके कि भाई क्या करना चाहिए, इसके क्या परिणाम, क्या। परमात्मा ने जितनी भी चीज़ें बनाई सब अलग अलग, सब अलग अलग है। मतलब आखिरी में गहराई से जब जाओ तो दो पत्ते एक एक जैसे नहीं होते। जैसे आप ये फिंगर प्रिंट जैसे लगा तो किसी के,
मतलब कुल मिला के उसकी बात यह है कि आपको अंदर से ही आवाज़ आएगी कि यार ये काम मेरे लिए एकदम परफेक्ट है।
हाँ,
तो उस पर पापा कितना ही समय भी लग सकता है क्या, कि दो साल एक साल?
तो जैसे मूल चीज़ है। अब देखो क्या है, अब जैसे शिक्षा पद्धति पहले जैसे मैंने आपको एक बार और बोला था कि भाई पहले जैसे गुरुकुल थे, तो ये दो शिक्षा साथ साथ चलती, जैसे बच्चे के संस्कार और ये सब चीज़ें, जैसे अपने सोलह संस्कार, अब वो सब चीज़ें बची ही नहीं। तो अब अब आदमी भले ही कुछ भी कर ले, आप देखो जैसे बड़े बड़े कोई भी नेता या राजनेता या जो भी पढ़ लिख के जो करते, तो कई की हालत क्या हो जाती, कोई जेल में चला गया, कोई क्या गया, वो वहाँ जाके भी। तो मूल लक्ष्य आदमी का कि उस परम तत्व को जानना, बिना वो तो बिना उसकी आनंद की तलाश जिसको कहते हैं, बिना उसके आपको भले कुछ भी बन जाओ,
हम्म।
दुखी के दुखी वाली बात है कोई भी। तो मूल चीज़ है जैसे आत्मज्ञान। अब आत्मज्ञान के लिए जैसे मूल मन की शुद्धि, क्या की शुद्धि?
मन।
अब जैसे शुद्ध करने के मैंने तुमको जैसे बताया जैसे ज्ञान मार्ग, ज्ञान मार्ग मतलब आकाश तत्व में, जैसे मैंने चक्रों का, तो सारी सारा खेल है ऊर्जा का, क्या है का
ऊर्जा का।
ऊर्जा। तो कहते नहीं आपकी सारी शक्तियां सोई पड़ी हैं, तो शक्तियों को जागृत करना। जैसे कबीर का एक दोहा है कि ज्यों तिल माई तेल है, ज्यों चकमक में आग, तेरा साई तुझ में जाग सके सो जाग। जैसे तिल्ली में तेल है, आपको प्रकट करते याद नहीं, चकमक में आग है, जब तक आप उसको प्रकट करना नहीं सीखेंगे, ऐसे आपके अंदर आपका ईश्वर है तो उसको प्रकट करने की विधि है। जैसे रामायण में आप पढ़ोगे तो मैं प्रकट कृपाला दीन दयाला कौशल्या हितकारी, तो प्रकट करना, तो अपनी जो शक्तियां हैं इनको प्रकट करना आंतरिक। अब आदमी क्या बाहर ढूंढता, बाहर है ही नहीं आनंद।
हम्म।
जैसे अपने हिंदू धर्म के तो राम नाम तो बाकी सब असत्य।
सत्य है।
आप पानी में से घी निकालोगे नहीं, नहीं। संसार में जैसे मैंने तुमको पहले बोला था कि संसार जब से बना है एक अपवाद भी नहीं जिसको दूसरे से सुख मिलाओ, आनंद मिलाओ, आज तक नहीं मिला जब से धरती बनी, एक भी अपवाद नहीं। और जिसको मिला है तो स्वयं के भीतर से मिला है। तो आदमी जैसे मूल उस आनंद की तलाश में निकले तो एक दिन आ जाता है। सबके लिए एक समय निर्धारित होता है सारा काम के लिए, ऐसा नहीं है मतलब जैसे आप
वो समय कितना भी लग सकता है, मतलब एक साल या एक साल बाद रियलाइज हो
ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है। देखो जिज्ञासा मूल चीज होती कि आपको प्यास होना चाहिए उसको जानने की, आनंद की तलाश। अगर वो प्यास है तो आप उस दिशा में काम करोगे। और मूल चीज है जैसे करेगा कौन, तो आप ही अपने पास जैसे मन से अपन काम करते हैं, करता मन को माना गया है, काय को माना गया है?
मन को।
तो सारा खेल है मन की एकाग्रता का, कोई भी काम तो पहले तो उस मन को ठीक तो करो। जैसे अपने को कोई पेन से लिखना है तो पेन ठीक ठाक तो हो, जैसे पढ़ाई करना है तो वो पेन, तो ऐसे ही कोई भी काम अपन जो करते हैं मन से करते हैं। कैसे करते हैं? जैसे कहते हैं टीचर, आप पहली क्लास से जाओ तो टीचर कहता है मन लगा के पढ़ो। अब आप पढ़ रहे हो और आपका ध्यान जाने का है तो फिर वो याद नहीं होता कुल मिला के। तो पहले मन पे काम करने की जरूरत है, उसके बाद कुछ सूझ पड़े वास्तविक।
मतलब हाँ, मतलब आ, ये इसको मैं बोलूँ ऐसा कहना सही रहेगा कि जब तक मन, जैसे ही मन एकाग्र होगा, आप जब मन एकाग्र करोगे तो आपको अपना लक्ष्य का पता चल जाएगा कि यार ये चीज़ मेरे लिए सही है। क्योंकि
हाँ, मतलब आपको अंदर से जो आवाज आए, जो आपको लगे कि ये ये मेरे पसंद है।
हम्म।
जैसे क्या है, अब जैसे कोई झाड़ पर चढ़ना है तो गिलहरी चढ़ जाती, बंदर चढ़ जाता है, अब आप शेर को शेर को, को क्या अभी इसमें नहीं आता तो तो जो जिसका मूल स्वभाव है वही वो कर पाता है।
सही बात।
मतलब जैसे कोई भी बीज है उसी बीज में वो चीज़ छिपी रहती तो ऐसे ही। और मूल चीज़ जो है जैसे आप में जैसे मनुष्य देह का जो मूल लक्ष्य है कहते नर से नारायण बनना। जैसे आपके अंदर जैसे बुद्ध महावीर तो प्रकट होएगी भगवान उनके अंदर। मतलब जैसे आदमी अपने वेदों में कहा अहम ब्रह्मास्मि शिवो हम आप शिव हो और आदमी ऐसा जैसे परेशान। तो वो आंतरिक शक्तियों का जागरण नहीं कर पाता है कुल मिला के।
नहीं मगर जब तक संसार में जब तक तो कुछ चाहिए ना, एक लक्ष्य तो चाहिए उसके लिए।
लक्ष्य तो चाहिए ना वो वो नहीं कह रहा हूँ। बाकी आपको जैसे क्या होता है सब चीज़ के लिए समय क्या होता है?
समय।
जैसे आप खेलने के लिए समय निकालो घूमने के लिए निकालो तो आप जैसे मैंने आपको क्या बोला कि आप तेईस घंटे संसार के लिए कुछ करो आप पढ़ाई करो लिखाई करो सेवा करो खेल कूद करो। अब आपके पास जो समय आधा घंटा एक घंटा आप इस पे मंथन करें कि मैं कौन हूँ कहाँ से आया हूँ ये क्या है। तो आखिरी में जैसे जीवन में आदमी कुछ भी कर ले जैसे अगर उस दिशा में नहीं गया जैसे वो तेईस कुछ भी कमा ले जैसे सिकंदर जरीगा फिर गया कि नहीं गया? तो असली आनंद जो है जैसे बुद्ध सूरदास तो अंधा आदमी थे कबीर बेपढ़ा लिखा आदमी का, कागज़ कलम को छुआ भी नहीं और आनंद को उपलब्ध हुआ। रैदास चमार थे। तो अपनी जो मूल संस्कृति है आध्यात्मिक अब वो क्या है? जैसे भारत पहले आध्यात्मिक उसमें सोने की चिड़िया आध्यात्मिक ज्ञान जो भारत का। तो भारत देश में अगर आप रह रहे हो अगर आप खाली शरीर ही मानते हो तो इससे बड़ी मूर्खता नहीं है। जैसे <laughs> जैसे आप और कुछ भी हो। है। मतलब तुलसीदास जी ने तो ये भी कहा कि आहार निद्रा भय मैथुन अगर आप ये चार चीज़ कर दो तो पशु के समान हो आप कुछ ऊपर उठना चाहिए। ऊपर उठने का तात्पर्य जैसे क्या होता है जैसे पंडित श्री राम शर्मा आचार्य का कहना है कि आदमी को चौबीस अंगुल चल रहा है। कितने अंगुल चल रहा है?
चौबीस।
तो जैसे आत्मा यहाँ होती चेतना यहाँ से आपको यहाँ आज्ञा चक्र पे जाना है भगवान तो आदमी को करोड़ों जन्म हो गए चौबीस अंगुल नहीं चल पाता है।
अच्छा अगर मैं इसको इसको पूरा सार इसका जोड़े तो आपका ये कहना है कि जो आदमी का लक्ष्य होना चाहिए वो खुद को जानना होना चाहिए, अल्टीमेट गोल।
हाँ स्वयं को जानो फिर जो अंदर से जो आवाज़ आए
हाँ। वो अपना एक जीवन जीने के लिए उसको लक्ष्य करो।
हाँ खुद खुद ही खुद ही उसमें तो ये आंतरिक जब अंदर से जाओगे तो कुछ तो पड़ती है। तो जैसे मैंने आपको बोला कि जैसे बेखरी वाणी, चार प्रकार की वाणी होती, बेखरी वाणी, मध्यमा वाणी, पश्चंती वाणी, परावाणी। तो ये आंतरिक जो शक्तियां हैं, ये जब आपको जागृत करोगे तो आपको असली आनंद आएगा। बाकी तो आप जैसे जैसे कुछ भी कर लोगे, दो रोटी खा के, फिर आदमी जैसे इस, आप देखो जैसे लोग रोते हुए पैदा होते हैं और रोते हुए ही मर जाते हैं। तो आपने आपके हिसाब से जिया, जैसे आपने पूरा जीवन जिया, तो आखिरी समय जब आप जाओ तो आनंदित होना चाहिए ना।
हम्म।
तो आपको
मूल लक्ष्य अपना आनंद की प्राप्ति होना चाहिए,
हाँ, मतलब आप वो आंतरिक जो अपनी आवाज आए, मेरा तो ये मत है कि जो जो अंदर से जो आवाज आए, जो जो भी बनना है काय कर।
वो कार्य करना चाहिए।